Hey guys, welcome to Success Dilip. मैं दिलीप कुमार, स्वागत है आपका इस वीडियो में। तो दोस्तों बात करने वाले हैं आज की नई वैकेंसीज के बारे में, जो कि वैकेंसी रिलीज़ की गई है एक पेट्रोकेमिकल्स डिपार्टमेंट की तरफ से, यानी कि एक पेट्रोलियम विभाग है, एक डिपार्टमेंट है, प्राइवेट ऑर्गेनाइजेशन है। यहाँ पर परमानेंट जॉब्स के लिए ज़बरदस्त रिक्रूटमेंट आउट की गई है, जो कि ऑल इंडिया के कैंडिडेट यहाँ पर अप्लाई कर सकते हैं। चाहे आप आईटीआई पास आउट हैं, Diploma पास आउट हैं, या फिर आपने डिग्री बी बीटेक कर रखी है, तो भी आप इस फॉर्म के लिए बिल्कुल एलिजिबल हैं अप्लाई करने के लिए। दो तरह की नोटिफिकेशन है। पहली नोटिफिकेशन है वो हम बात करना है जो कि वॉक इन इंटरव्यूज के थ्रू सिलेक्शन होगा, यानी वॉक इन ड्राइव पे आपको विजिट करना होगा। जो दूसरी नोटिफिकेशन है आपको उसको फॉर्म जो है ऑनलाइन अप्लाई करना होगा। एप्लीकेशन के प्रोसेस के पार आपको शॉर्टलिस्टेड की जाएगी, then आपको ट्रेड टेस्ट एंड इंटरव्यूज के लिए क्वालिफाई किया जाएगा और वहां पे बुलाया जाएगा। ओके, जिसके लिए सभी छात्र आवेदन कर सकते हैं, चाहे आप आईटीआई हो, Diploma हो, मेल हो, फीमेल हो, सारे कैंडिडेट एलिजिबल हैं। चलिए आगे बढ़ते हैं। मैं डिटेल नोटिफिकेशन वाइज सबसे पहले आपको बताऊंगा कि ये कौन सा पेट्रोकेमिकल्स का डिपार्टमेंट है, किस तरह की डिपार्टमेंट है, ताकि आप इंटरेस्टेड हो सके उस डिपार्टमेंट में जॉब करने के लिए। चलिए आगे बढ़ते हैं। इससे पहले रिक्वेस्टेड होगी, चैनल पे नए तो सब्सक्राइब कर लें और आप अपना ट्रेड, अपना ब्रांच हमें ज़रूर कमेंट करके बताइए। देखिए गाइस, जिस डिपार्टमेंट की मैं बात करने वाला हूँ, India's one of the worst leading chemical की डिपार्टमेंट है। केमिकल की बोले तो ये पेट्रोकेमिकल्स भी ऐड कर चुका है। पहले ये पेट्रोकेमिकल्स में उतना ध्यान, ध्यान फोकस नहीं था। आरती इंडस्ट्रीज है, बहुत बड़ी इंडस्ट्री है ये, बारूच गुजरात में इसका बेस्ड है, क्वार्टर है। आप देख सकते हैं ये जितने ये जो प्लांट आपको दिखाई दे रहा है ये पेट्रोकेमिकल्स का प्लांट है। इनका अप्रॉक्सीमेटली फार्मास्यूटिकल्स में ज़्यादा प्रोसेस पहले होता था, यानी कि मेडिकल जो केमिकल कंपनी बनती है, अभी भी जितने भी केमिकल पे काम किया जाता है पेट्रोकेमिकल्स पे, तो टोटली मेडिसिन के ही रूप में वो काम आती है, उसका ही प्रोडक्ट अधिकतर इसका होता है। हालांकि ये पेट्रोकेमिकल्स में और अदर अलग से अलग कुछ कर रही है, तो उसी डिपार्टमेंट में आपकी जॉब लगेगी पेट्रोकेमिकल्स में। मैं भी आपको डिपार्टमेंट समझ आ गया। चलिए वापस चलते हैं नोटिफिकेशन की ओर। मैं आपको बताऊंगा कि किस किस ट्रेड एंड ब्रांच के लिए रिक्रूटमेंट रिलीज़ की गई है, क्या यहाँ पर आपकी वैलिडिटी होगी, कैसे अप्लाई करना है, कौन से ट्रेड एलिजिबल होंगे अप्लाई करने के लिए, और walk in interviews and CV का क्या इसमें प्रोसीजर होने वाला है। स्टार्ट करते हैं वीडियोज़ को। आगे बढ़ने से पहले चैनल में नए हैं तो सब्सक्राइब जरूर कर लें, बेल आइकन को प्रेस कर लें और इसी तरह बेहतरीन जॉब्स अपडेट पाने के लिए टेलीग्राम चैनल से जुड़ जाएँ, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। <clears throat> तो गाइज जो नोटिफिकेशन पब्लिश की गई है वो डायरेक्टली LinkedIn की तरफ से पब्लिश की गई है और LinkedIn पे एक एचआर है आपका जो कि टैलेंट एडवोकेट में रिक्रूटमेंट प्रोसेस को देखते हैं। तो इनके पास डिफरेंट डिफरेंट एडवर्टाइजमेंट है, बेसिकली आरती इंडस्ट्री लिमिटेड के एचआर है। तो यहीं से रिक्रूटमेंट रिलीज़ की गई है, जो कि हम डिटेल पूर्वक देखने वाले हैं इस नोटिफिकेशन को। और ये नोटिफिकेशन जो रिलीज़ की गई है देख सकते हैं मात्र छः घंटा पहले वैकेंसीज की नोटिस पब्लिश की गई है। इसकी देखिए ये रिक्रूटमेंट, ये जो इंडस्ट्री है फार्मास्यूटिकल्स में वर्क करती है, है तो पेट्रोकेमिकल्स का पेट्रोलियम विभाग है, बट आपको फार्मास्यूटिकल्स में आपको वर्क करने का मौका मिलेगा। अपॉर्चुनिटी देख लो, showcase your talent and part of wonderful culture. उन जो आपका इंटरव्यूज, वॉक इन इंटरव्यूज का डेट है 19 अप्रैल 2024 को यहाँ पर रखा गया है। चलिए सबसे पहले हम देखते हैं नोटिफिकेशंस को कि अलग अलग ब्रांच एंड अलग अलग क्वालिफिकेशंस के लिए कौन सी रिक्रूटमेंट रिलीज की गई है। सबसे पहले जॉब रोल देखेंगे, फिर क्वालिफिकेशंस पे हम नज़र डालेंगे। Then recruitment पहले है वैकेंसी सुपरवाइजर्स की, जहां पर Diploma केमिकल में या फिर बीएससी केमिस्ट्री में अप्लाई कर रखी है तो बेशक अप्लाई कर सकते हैं। मिनिमम एक्सपीरियंस यहाँ पर तीन साल रखी गई है। उसके बाद है आपका फील्ड ऑपरेटर ईटीपी ब्रांच में रिक्रूटमेंट है। यहाँ पर आईटीआई एओसीपी ट्रेड के कैंडिडेट अप्लाई कर सकते हैं। एओसीपी आपको पता है ना, अटेंडेंट ऑपरेटर केमिकल प्लांट, जो मैंने कुछ दिन पहले ऑर्डिनेंस फैक्ट्री की वैकेंसीज बताई थी। अगर आप एओसीपी ट्रेड से हैं तो ऑर्डिनेंस फैक्ट्री बड़माल की तरफ से सरकारी नौकरी की वैकेंसी आई है, ज़रूर अप्लाई कर लीजिएगा, वो वीडियो देख लीजिएगा, Success dilip चैनल पे मिल जाएगा। तो ये है एओसीपी की ट्रेड के लिए, और मिनिमम तीन से पाँच साल का एक्सपीरियंस रिक्वायर्ड है, तो मिनिमम आपका एक्सपीरियंस होना चाहिए। विदाउट एनी एक्सपीरियंस कोई भी फॉर्म अप्लाई नहीं कर सकते। हाँ, लेकिन अगर आपने अप्रेंटिसशिप कर रखी हो, आपने ITI Diploma ITI कर रखी हो किसी भी ट्रेड से, जैसे मान लो इलेक्ट्रिशियन की यहाँ पर वैकेंसी है तो आपने अप्रेंटिसशिप किया है किसी भी गवर्नमेंट रिकॉग्नाइज्ड इंस्टीट्यूट से, जैसे रेलवे से हो गया, भेल, सेल, कोल इंडिया, अदर कहीं से भी, तो आप आराम से इसमें अप्लाई कर सकते हैं। आपकी जॉब लगने की संभावना बहुत अच्छी खासी होगी। अदरवाइज आपने इंडियन ऑयल से कर रखी होगी, बीपीसीएल से, तो इसमें अप्लाई करोगे तो हंड्रेड परसेंट आपको जॉब्स मिल जाएगी। क्योंकि गाइस गवर्नमेंट अप्रेंटिसशिप करने के बाद वो आपका एक साल का एक्सपीरियंस क्वालिफाई हो जाता है, और आपने गवर्नमेंट से किया है तो ये सब प्राइवेट ऑर्गेनाइजेशन से ही आराम से आपका ईमेल को शॉर्टलिस्टेड करेंगे, एग्जाम्स इंटरव्यूज़ में आपको आराम से शॉर्टलिस्टेड कर लिया जाएगा, तो ज़रूर अप्लाई करें। इलेक्ट्रिशियन ऑपरेशंस की रिक्रूटमेंट है तो ITI इलेक्ट्रिशियन के ट्रेड अप्लाई कर सकते हैं, पर लाइसेंस होना चाहिए जो वायरमैन का होता है, वो आप कहीं से भी ले सकते हैं। इंस्ट्रूमेंटेशन ऑपरेशन इंजीनियर, जहाँ पर बी बीटेक कैंडिडेट अप्लाई कर सकते हैं, यहाँ भी एक्सपीरियंस रिक्वायर्ड है। टेक्नीशियन की वैकेंसी है ऑपरेशंस में, तो आईटीआई इंस्ट्रूमेंटेशन जो इंस्ट्रूमेंट मैकेनिक के लिए रिक्रूटमेंट आती है वो ट्रेड यहाँ पर अप्लाई कर सकते हैं। फिर आपका इंस्ट्रूमेंटेशन ऑपरेशन सुपरवाइजर में तो Diploma इंस्ट्रूमेंटेशन इंजीनियरिंग एलिजिबल होंगे, यहाँ पर भी एक्सपीरियंस है। बॉयलर टेक्नीशियन की रिक्रूटमेंट है तो आईटीआई कर रखें आपने, प्लस वन ईयर की बॉयलर जो सर्टिफिकेशन है वो आपने कर रखी हो एक्सपीरियंस के साथ, तो बेशक आप अप्लाई कर सकते हैं। फिर है मैकेनिकल यूटिलिटी सर्विस टेक्नीशियन में, तो यहाँ पर आईटीआई आरएफएम जो रखा गया है वो ट्रेड एलिजिबल है, एक्सपीरियंस मिनिमम थ्री इयर्स। इसमें कौन अप्लाई कर सकता है, जो एयर कंप्रेसर्स होता है, कूलिंग टावर हो गया, ब्रिलिंग शेयर हो गया, तो ये अलग सा ट्रेड होता है आरएफएम का, उसमें आप अप्लाई कर सकते हैं रेफ्रिजरेशन वाले।
फिर है आपका बॉयलर सुपरवाइजर, जहाँ पर Diploma की मैकेनिकल इंजीनियरिंग अप्लाई कर सकते हैं, बट बॉयलर सर्टिफिकेशन की एक्सपीरियंस चाहिए। फिर आपका क्वालिटी केमिस्ट की, जहाँ पर एमसी या फिर बीएससी कर रखी हो तो अप्लाई कर सकते हैं। तो यहाँ पर ITI स्टूडेंट के लिए वैकेंसीज है, Diploma के लिए वैकेंसी है और बी बीटेक के लिए वैकेंसी रिलीज़ की गई है। वैकेंसी पहले जो रिलीज़ की गई थी उतना वैकेंसी नहीं है, बट जो भी रिलीज़ की गई है आप यहाँ पर देख सकते हैं, एलिजिबल है तो अप्लाई कर सकते हैं। अगर आपने अप्रेंटिसशिप भी कर रखी हो, एक्सपीरियंस नहीं किया, आराम से एलिजिबल है। अब देख लो, ये जो आपका इंटरव्यू वॉक इन इंटरव्यूज़ के थ्रू सिलेक्शंस होगा और आरती इंडस्ट्री लिमिटेड दाहेज गुजरात में बेस्ड है, मैं बता चुका हूँ। 19 अप्रैल 2024 फ्राइडे के दिन आपकी इंटरव्यू होगी 9 बजे से लेकर 4 बजे के बीच में। जब आप विजिट करो तो updated CV and with all document xerox and original लेकर आप विजिट यहाँ पर ज़रूर करेंगे। इस यहाँ पर फुल एड्रेस मेंशन है कि आपको कहाँ पे यहाँ पर विजिट करनी है। जितने भी स्टूडेंट हैं, अगर आप नहीं जा सकते इंटरव्यूज़ के लिए, मैं भी सारे स्टूडेंट नहीं जा सकते, जो जा सकते हैं ज़रूर जाएं, और जो नहीं जा सकते हैं तो मैं आपको ईमेल आईडी बताऊंगा, उस ईमेल आईडी में आपको जो है अपनी अपडेटेड रिज्यूम या फिर जो सीवी है, जो आपका सीवी बोलते हैं, उसे सीवी जो आपको सेंड करनी होगी। ओके, फिर भी आप एड्रेस वगैरह देखना चाहते हैं, लोकेशंस, तो लोकेशंस का लिंक आपको मिल जाएगी। ये नोटिफिकेशन का लिंक आपको टेलीग्राम चैनल Success dilip पे मिल जाएगी, तो ज्वाइन करके नोटिफिकेशन को डाउनलोड कर सकते हैं और जो भी कैंडिडेट एलिजिबल अप्लाई करने के लिए वहाँ पर अप्लाई कर सकते हैं। बढ़िया डिपार्टमेंट है और पेट्रोलियम विभाग है, फार्मास्यूटिकल्स विभाग है, तो आपको अच्छी सैलरी भी यहाँ पर आपको प्रोवाइड की जाएगी। एज काफ़ी सारे स्टूडेंट पूछते हैं, तो देखिएगा इस गवर्नमेंट के डेटा के अनुसार अकॉर्डिंग जितनी भी रिक्रूटमेंट आ रही है 18 साल से लेकर 35 साल के कैंडिडेट आराम से फॉर्म अप्लाई कर सकते हैं। अगर आपका उम्र 40 साल है तो आपको एक्सपीरियंस ज़्यादा मांगा जाएगा, सिंपल सी बात। 40 भी अप्लाई कर सकता है, 45 भी अप्लाई कर सकता है, बट एक्सपीरियंस ज़्यादा होगा। आपका एज ज़्यादा होगा ना तो एक्सपीरियंस ज़्यादा होगा, और आपका गैप जो बीच में गैप है वो डिपार्टमेंट वाले फिर आपको इंटरव्यू में शॉर्टलिस्टेड नहीं करेंगे। तो ये रिक्रूटमेंट डेटा होता है किसी भी प्राइवेट ऑर्गेनाइजेशंस का। नोटिफिकेशन लिंक डिस्क्रिप्शन मौजूद है, जो भी इंटरेस्टेड कैंडिडेट अप्लाई करो। कुछ डाउट हो रही है आपके मन में तो कमेंट करके ज़रूर बताना। वीडियो इस पर लगी हो लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब करें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।